मैं कौन हूँ? एक गाँव में सुमेश नाम का एक आदमी रहता था। वो बहुत ही डरपोक और शांत स्वभाव का था। सुमेश शहर में ले जाकर सब्ज़ी बेचता था। इस तरह दिन गुजर रहे थे। सुमेश की पत्नी चंपा बहुत ही निडर और होशियार थी। एक दिन चंपा अपने पति से कहती है,
ए जी, कब तक हम इस गाँव में ऐसी ज़िंदगी गुजारते रहेंगे? हम शहर जाकर कुछ ना कुछ करते हैं, जिससे हमारे बच्चों का आने वाला भविष्य अच्छा रहे।
तुम्हारी बात तो ठीक है, लेकिन हमारे पास इतने पैसे कहाँ हैं कि हम शहर जा सकें और शहर में घर का किराया और भी ज़्यादा होता है।
मेरे पास मैंने कुछ पैसे छुपाए हैं। आप सब्ज़ी बेचने शहर जाते हो ना? सब्ज़ी बेचते आते वक्त सस्ते में किराए का मकान देख लीजिएगा।
अगले दिन सुमेश सब्ज़ी बेचकर मकान ढूँढने निकलता है। बहुत ढूँढने के बाद उसे एक पुराना मकान दिखाई देता है। सुमेश वहाँ जाकर दरवाज़ा खटखटाता है। एक बूढ़ी औरत दरवाज़ा खोलती है और सुमेश से पूछती है।
कौन हो तुम? क्या चाहिए?
सुमेश कहता है, मैं घर की तलाश में निकला हूँ। आपके घर में कोई हिस्सा किराए पर है क्या? वो बूढ़ी औरत सुमेश को देखते हुए कहती है।
मैं मकान किराए पे नहीं देना चाहती, बल्कि मैं बेचना चाहती हूँ। मेरा बेटा दूसरे गाँव में है। मैं अपना मकान बेचकर अपने बेटे के पास जाना चाहती हूँ। मुझे बस तुम पचास हज़ार रुपए दे दो, मैं मकान तुम्हें बेच दूँगी।
सुमेश कहता है, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं मकान खरीद सकूँ। क्या मैं मकान देख सकता हूँ?
हाँ हाँ आओ, अंदर आओ बेटा।
मकान बहुत बड़ा था। सुमेश को बहुत पसंद आया। वो बूढ़ी औरत से कहता है, कल मैं अपनी पत्नी को लेकर आता हूँ और उसे ये मकान दिखाता हूँ। अगर उसको पसंद आ गया तो मैं इसको खरीद लूँगा। सुमेश घर जाकर बीवी को सारी बात बताता है और उसे उस मकान में लेकर आता है। चंपा और सुमेश दोनों को मकान बहुत पसंद आता है और वो अपने खेत बेचकर उस मकान को खरीद लेता है। चंपा कहती है,
उस बूढ़ी औरत ने मकान हमें इतने सस्ते में कैसे दे दिया?
सुमेश बोला, मुझे क्या मालूम, भगवान की कृपा से हमें अपना घर मिल गया, बस ये काफ़ी है। चंपा और सुमेश घर को सजाते सजाते थक जाते हैं और जल्दी सो जाते हैं। आधी रात को एक भयानक आवाज़ सुनाई देती है। चंपा और सुमेश हड़बड़ाकर उठते हैं और देखते हैं कि उनका पलंग ज़ोर ज़ोर से हिल रहा था और आसपास के सारे सामान भी हिल रहे थे। चंपा और सुमेश को भयानक आवाज़ें सुनाई देती हैं और वो डर जाते हैं। फिर तभी उन दोनों को एक सवाल सुनाई देता है। मैं कौन हूँ? दोनों डर के मारे थर थर कांपने लगते हैं। उनके मुँह से एक भी शब्द नहीं निकला और फिर एक बार ज़ोर से आवाज़ आई, मैं कौन हूँ?
चंपा कांपते हुए बोलती है।
हम नहीं जानते।
तभी अचानक एक हवा में लाठी आती है और चंपा और सोमेश को ज़ोर ज़ोर से पीटने लगती है। चंपा और सोमेश रोने लगते हैं और चिल्लाने लगते हैं।
ब, ब, बचाओ बचाओ।
बचाओ!
मैं कल फिर आऊँगा। तुम सोच के रखना मैं कौन हूँ।
दोनों पति पत्नी पूरी रात सो नहीं पाते। वो दोनों समझ गए कि उस बूढ़ी औरत ने इतने कम दाम में इस घर को क्यों बेचा। उन्हें पता चल गया कि इस घर में भूत है और दूसरी रात फिर से वही सब होता है। फिर वही सवाल पूछा जाता है।
मैं कौन हूँ?
चंपा कहती है।
हमें छोड़ दो, हम नहीं जानते तुम कौन हो।
फिर से जादुई लाठी ने पति पत्नी को पीटना शुरू किया। तभी सोमेश ने कहा,
आप हमारे लिए भगवान हो।
फिर भी उस आवाज़ ने उन्हें परेशान किया और फिर से कहा,
मैं कल फिर आऊँगा। तुम सोच कर बताना मैं कौन हूँ।
ऐसे ही ये सिलसिला चलता रहा। एक दिन चंपा का भाई वीरू चंपा से मिलने आता है और वीरू पूरा घर देखने के बाद चंपा से कहता है, चंपा, दो या तीन लाख रुपए में भी इतना बड़ा घर नहीं मिलेगा। तुमको पचास हज़ार में यह घर कैसे मिल गया? चंपा और सोमेश ने कोई जवाब नहीं दिया। चंपा वीरू को रात होने से पहले भेज देना चाहती थी। चंपा अपने भाई से कहती है,
अच्छा भाई, अब तुम जाओ।
क्या चंपा, तुम तो मेरे पीछे ही पड़ गई हो कि जाओ जाओ। कल मुझे शहर में थोड़ा काम है, मैं उस काम को कर लूँगा, फिर उसके बाद चला जाऊँगा।
अगर रात को यहाँ रहोगे तो भूत से बच नहीं पाओगे।
भूत? चंपा सारी बात वीरू को बताती है। मुझे कल सुबह थोड़ा काम है, एक काम करते हैं, इसके बारे में सुबह बात करते हैं। अभी मैं जा रहा हूँ सोने, सुबह बात करेंगे, ठीक है? ये कहकर वीरू अब सो जाता है और फिर से एक बार रात होते ही वो भयानक आवाज़ सुनाई देती है।
मैं कौन हूँ?
चंपा और सुमेश आवाज़ सुनकर हड़बड़ा कर उठ जाते हैं और वीरू को आवाज़ देने लगते हैं।
भाई जागो, हमें बचाओ।
वीरू नींद से जागता है और कहता है, तुम कौन हो? ये हम नहीं जानते, लेकिन क्या तुम जानते हो मैं हनुमान भक्त हूँ। तुमने मेरी बहन और बहनोई को बहुत सताया है। अभी मुझे बहुत नींद आ रही है। तुम यहाँ से जाओ, मैं तुमको कल बताऊँगा कि तुम कौन हो।
कब बताओगे? कहाँ बताओगे?
कल मैं तुम्हें पीपल के पेड़ पर बांधकर बोतल में बंद करके अपनी ज़मीन में गाड़ दूँगा। नहीं नहीं, ज़मीन में नहीं, आग में डाल दूँगा। तब बताऊँगा कि तुम कौन हो। ये कहकर वीरू ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है। ये सुनकर वो आवाज़ कहती है,
अरे बाप रे, इतने छोटे सवाल की इतनी बड़ी सजा मत दो मुझे। ऐसा मत करना।
मैं यहाँ से चला जाता हूँ।
ये कहकर वो भयानक आवाज़ आना बंद हो जाती है और अचानक से एक पोटली घर में गिर जाती है। सोमेश्वर पोटली को उठाकर खोलता है। उस पोटली में बहुत सारे सोने के सिक्के थे। सुमेश और चंपा उन सिक्कों को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। वीरू कहता है, जीजू, तुम एक मर्द हो, तुम्हें किसी से डरना नहीं चाहिए। भूत हो या इंसान, डरने वाले को और डराया जाता है। हमें हिम्मत के साथ सारी मुसीबतों का सामना करना चाहिए, ना कि डर से। हाँ वीरू, तुम बहुत छोटे हो, लेकिन तुमने मुझे जीवन का एक बहुत बड़ा सत्य बताया। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। उस दिन के बाद से चंपा और सुमेश उस घर में आराम से रहने लगे।